हेलो Friends, welcome है Usha Street Food में। मैं पूनम सिंह आज आपको गुरुद्वारे में किस तरीके से लंगर का हलवा बनाया जाता है वो बताऊंगी। गुरुद्वारे में किस तरीके से लंगर का हलवा बनाते हैं, आओ देखिए। सबसे पहले मैंने सूजी और घी, desi Ghee लिया है। जितनी सूजी है हमें उसको हमें रोस्ट करना है, उसको भूनना है घी के अंदर। तो मैंने घी और साथ में सूजी को रोस्ट कर रही हूँ। ये देखिए किस तरीके से हमें रोस्ट करना है, अच्छे से भूनना है जब तक खुशबू ना आए। चलाते जाएं, इसमें रुके नहीं आप, अदरवाइज नीचे से जो है सूजी हमारी जल जाती है, वो फिर वो कालापन आ जाता है हलवे के अंदर। बस इसको धीरे धीरे आप चलाते जाएं, चलाते जाएं और पकाते जाएं और भूनते जाएं। बस आपको चलाना है, सबसे मेन इसमें काम यही होता है, आप इसको चलाते रहें जब तक ये सूजी भुन ना जाए। हल्का सा जैसे ही खुशबू आनी शुरू होगी, ब्राउन हो जाएगी हल्की सी सूजी, तब हम इसको चलाना बंद करेंगे। ये देखिए इस तरीके से आपको बस धीरे धीरे चलाते रहना है। बहुत टेस्टी बनता है ये हलवा, प्रसाद बहुत टेस्टी होता है भगवान का। तो आप गुरुद्वारे का एक बार प्रसाद किस तरीके से बनाया जाता है वो आप देख सकते हो, कितनी साफ सफाई से बनाया जाता है। बस आप इसको धीरे धीरे चलाते रहें, घी के अंदर भूनते रहें। बस आपको कंटिन्यूस चलाते रहना है। और इसमें अब हमने डाल दिया थोड़ा सा पानी की बूंदे। पानी की बूंदें इसलिए डाली जाती हैं कि जिससे हमारी जो सूजी है और हमने जो desi Ghee यूज़ किया है वो अच्छे से मिक्स हो जाए, अच्छे से जल्दी से ब्राउन हो जाए। बस इसको आप चलाते जाएं। ये देखिए हमारी सूजी ब्राउन होने लगी है धीरे धीरे और ऑयल भी ऊपर आने लगा है। ये देखो ऑलमोस्ट अब हमारा तैयार होने वाला है ये सूजी का जो हम बैटर तैयार करने की कोशिश कर रहे हैं। और साथ में हम Dry Fruits तब तक रेडी कर लेते हैं साइड पे। हमने Dry Fruits पे देखो मगज़ लिया है, साथ में हमने आलमंड लिए हैं और काजू लिए हैं और किशमिश। ये हम तीन चार चीज़ें यूज़ करेंगे। और ये हमने सारे Dry Fruits इसमें डाल दिए और इसको भी अच्छे से पका लेते हैं। और साथ में हमने दूसरी तरफ ये पानी जो आप देख रहे हैं कि जो मैं डाल रही हूँ, ये हमारा चीनी का पानी है, एक तार का पानी है। चीनी और पानी का घोल जो हमने तैयार करके रखा हुआ था वो आप डाल देंगे साइड बाय साइड।
इस चीनी और पानी के घोल को डाल दीजिए और इसको चलाते रहें। ऐसे डालें कि वो दूसरा आदमी जो है वो उसको चलाते रहे, अदरवाइज अदरवाइज क्या होता है कि सूजी के जो लम्स होते हैं वो पड़ जाएंगे, फिर वो टेस्ट नहीं आता हलवे का। बस इसको पका लीजिए। बस अब इसको धीरे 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 चलाते रहें। अब क्या होगा, ये पूरा का पूरा जो पानी आपको नज़र आ रहा है हलवे का वो सब थिक होना शुरू हो जाएगा और हल्का हल्का बनकर तैयार हो जाएगा। और इसमें अभी मैंने डाली है थोड़ी सी हरी इलायची, इलायची पाउडर मैंने यूज़ किया है, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। बस ये देखो थिक होना शुरू हो गया। सारे Dry Fruits भी आपको नज़र आ रहे होंगे। ये देखिए इस तरीके से आप चेक कर सकते हो। बस चलाते जाएं और सिम आंच पर इसको पकाते जाएं। आप चाहे तो इसमें हल्का सा खाने का जो कलर आता है ऑरेंज कलर, वो आप इसमें ऐड ऑन कर सकते हैं कलर लाने के लिए। ये ऑलमोस्ट हमारा हलवा बनकर तैयार गुरुद्वारे का। I am sure ये recipe भी आपको पसंद आएगी। आप इस तरीके से हलवा अपने घर पर बना सकते हैं, भगवान का प्रसाद बना सकते हैं। ये देखिए बनकर तैयार। बस इसको चलाना ही मेन एक प्रोसेस होता है। अगर आपको अच्छा बनाना है तो धीरे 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 इसको चलाते रहें। कितना लजीज टेस्ट आ रहा है देखने में, बहुत टेस्टी लग रहा है, तो खाने में कितना टेस्टी होगा। और अब हम इसमें ऐड ऑन करेंगे नारियल का बुरादा। आप चाहे तो हाथ से आप नारियल को ग्रेट भी कर सकते हैं। इसमें हमने डाल दिया नारियल का बुरादा। बिना नारियल के तो हलवा बिल्कुल भी नहीं अच्छा लगता, आप इसमें ज़रूर डालें। और इसमें ऊपर से हमने हल्की सी चीनी और ऐड की है। बस इसको ये रेडी। हम इसको हल्का सा गार्निश कर लेते हैं, डिज़ाइन बना लेते हैं। बस आप सर्व कीजिए, सबको खिलाएं, फैमिली में खिलाएं। अगर आपको मेरी इस तरीके का बनाया हुआ गुरुद्वारे की recipe पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करें। फिर मिलेंगे।